Bollywood में वैसे तो बहुत सारी वॉर रिलेटेड मूवीज बनी है, कुछ तो हमारे <laughs> पैदा होने से पहले बनी थी जैसे कि हकीकत, ललकार एंड कुछ हमारे पैदा होने के बाद बनी जैसे कि बॉर्डर। तो ये ऐसी मूवीज है जिनको मैं माइलस्टोन मानता हूँ और इसके लेवल की मूवी Bollywood में अब तक कोई नहीं बनी। अब बहुत सारे लोग यहाँ पर Uri का नाम लेंगे, तो देखो यार सबकी अपनी अपनी एक पसंद भी होती है। Uri एक अच्छी मूवी थी लेकिन कहीं ना कहीं मुझे बॉर्डर के लेवल की वो मूवी लगी नहीं। तो क्या SherShaah उस लीग में खड़ी हो सकती है जहाँ पर हकीकत, ललकार और बॉर्डर जैसी मूवीज है? ये जानते हैं इस वीडियो में। Hello everybody, welcome to ARHAAN ENTERTAINMENT. बात करेंगे SherShaah जो कि रिलीज हुई Amazon Prime Video पर। मूवी की ओवरऑल लेंथ 2 our 15 minutes की और इसमें हमें नजर आता है SiddharthMalhotra, जिन्होंने अपने करियर्स में इतनी हिट्स और इतनी फ्लॉप्स दी है, लेकिन इस पर्टिकुलर मूवी के बाद काफी लोगों का कहना है कि इनका रीबॉर्न होगा, यानी कि फिल्म इंडस्ट्री में एक नया सुपरस्टार इस पर्टिकुलर मूवी का बॉर्न होगा। और एक्चुअली मैं आपको स्टार्टिंग में बता दूं कि ये बात बिल्कुल सही है। अगर SiddharthMalhotra इस पर्टिकुलर मूवी के बाद अच्छे प्रोजेक्ट साइन करे तो वाकई में आप लोग कह सकते हो कि अब हमको फाइनली एक नया सुपरस्टार मिला है। खैर अगर इस मूवी के प्लॉट की बात करो तो कहानी खैर अगर इस मूवी के प्लॉट की बात करो तो कहानी ट्रू इंसिडेंट पे बेस्ड है, यानी कि CaptainVikramBatra किस तरह से पाकिस्तानी आर्मी को धूल चटाए थे, कैसे ये दिल मांगे मोर का नारा लेकर उन्होंने पूरी पाकिस्तानी आर्मी की फाड़ के रख दी थी। ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। देखो यार इससे ज्यादा मैं आपको कुछ भी नहीं बताने वाला, क्योंकि अगर इस तरह की मूवीज आप लोग नहीं देखोगे तो फिर आप लोग क्या देखोगे। देखो यार ये उन मूवीज में से एक है जिसको काफी हद तक रियल रखने की कोशिश की और thanks to Vishnuvardhan जो कि इस पर्टिकुलर मूवी के डायरेक्टर है, उसके जो राइटर है, उन्होंने बहुत ही होशियारी इस मूवी को लिखा है और डायरेक्ट किया। तो सबसे पहले इनकी तारीफ करनी बनती है। हालांकि ये मूवी उस लेवल की नहीं बन पाई जो बॉर्डर या तो फिर आप कह सकते हो हकीकत जैसी मूवी है, लेकिन प्लीज ये मूवी आपको डिसअपॉइंट बिल्कुल भी नहीं करेगी। लेकिन एक चीज़ है इस मूवी की जो मुझे पर्सनली बुरी लगी, वो था इसमें बताया गया लव ट्रैक, यानी कि डिम्पल और विक्रम के बीच में जो चीज़ें बताई है और वो सारी चीज़ें फर्स्ट हाफ काफ़ी हद तक स्लो करती है और डिस्ट्रैक्ट करती है, यानी कि वो जो मेन मुद्दा है उससे हटा के ऑडियंस को वो जो लव ट्रैक बताते हैं तो कहीं ना कहीं वहाँ पर थोड़ा बहुत बोर होता है और वही एक रीज़न है जिस वजह से फर्स्ट हाफ काफ़ी स्लो भी, हेलीकॉप्टर जा रहा है, हेलीकॉप्टर, और उसी वजह से इसका जो फर्स्ट हाफ है वो थोड़ा स्लो होता है। लेकिन जैसे ही इसका सेकंड हाफ आता है वो वॉर से रिलेटेड चीजें होने लगती है, यार गजब, वहां पर ऐसा लगता है कि पूरा पैसा वसूल। सिनेमेटोग्राफी की बात करूँ तो सबसे पहले लोकेशंस की बात करेंगे तो भाई ये लेह में शूट हुई है मेरे ख्याल से, लेह और कश्मीर दोनों में। तो यार वो जो सीन्स है ना यार, वो मतलब ब्रेथ टेकिंग यार, मजा आया था देखने के लिए। लेकिन उसके अलावा जितनी भी जो बैटल सीन्स है ना, बहुत ही अच्छी तरह से कोरियोग्राफ किया है, बहुत अच्छी तरह से शूट किया है, वीएफएक्स भी बहुत अच्छे हैं, मतलब कैसे भी वो चीप क्वालिटी वाले वीएफएक्स नहीं लग रहे थे जो मतलब Bollywood की मोस्टली मूवीज में लगते हैं। तो thank God यहाँ पर हमें वीएफएक्स के मामले में कोई शिकायत नहीं होती है। और स्टार्टिंग से लेकर एंड तक हर एक सीन को बहुत अच्छी तरह से शूट किया और स्पेशली जो इमोशनल सीन्स है उसको जिस तरह से वो लोग ने कैप्चर किया है ना यार, वो आपके आंखों में आंसू आ जाते हैं यार।
एक अलग ही फीलिंग आती है। मूवी का बीजीएम अच्छा है, सॉन्ग्स अच्छे नहीं है। बॉर्डर मूवी में जिस तरीके के सॉन्ग्स है जो आज भी हम लोग सुनो तो आंखों में आंसू आ जाते हैं या वो एक अलग ही एक फीलिंग में गुम हो जाते हो, तो वो चीज़ यहाँ पर मूवी में नज़र नहीं है। और हालांकि आज के जो सॉन्ग्स है वो कहीं ना कहीं सोललेस हो गए, वो सॉन्ग्स में मज़ा नहीं। और इस मूवी में भी सॉन्ग्स अगर अच्छे होते तो शायद सोने पे सुहागा हो जाता। एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करूँ तो SiddharthMalhotra का रीबॉर्न हुआ इस पर्टिकुलर मूवी के बाद, और अगर उन्होंने इस मूवी के बाद अच्छे प्रोजेक्ट साइन किए तो यकीन मानो एक नया सुपरस्टार हमको मिलेगा। और उनके पावरफुल परफॉर्मेंस की वजह से मूवी का जो मजा है वो एक अलग ही लेवल पर चले गया। कायरा एडवानी का परफॉर्मेंस मुझे कुछ इतना खास नहीं लगा, बस मतलब क्या बोलूँ यार, मतलब मैं तो उनके जितने भी पोर्शन है ना उसके वजह से काफ़ी डिस्ट्रैक्ट फील हो रहा था। उसके अलावा जितने भी जो सपोर्टिंग एक्टर्स है, चाहे वो निकेतन धर हो, चाहे वो पंडित हो, शिव पंडित हो, सब लोगों ने अपने इस रोल को बहुत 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 अच्छी तरह से निभाया। और सैल्यूट है उन सारे इंडियन सोल्जर्स को, चाहे वो CaptainVikramBatra हो या उनके पहले के जितने सोल्जर्स या उनके बाद जितने सोल्जर्स आए, या जो अभी प्रेजेंट में है इंडियन आर्मी में, उन सबको मैं सैल्यूट करता हूँ कि हम देशवासियों के लिए जिस तरह से आप अपनी फैमिलीज को छोड़ते हो तो खुद की परवाह ना करते हुए अपनी जान पर खेलते हो सिर्फ हमारे सेफ्टी के लिए, मतलब नो वर्ड्स। एंड मेरे हिसाब से रियल लाइफ हीरो अगर कोई है हमारे इंडिया के तो वो ना कोई खिलाड़ी है ना कोई मूवी स्टार है, वो है हमारे इंडियन सोल्जर्स। तो सैल्यूट करता हूँ मैं। और मैं आप सभी लोगों को इतना ही बोलूँगा कि मूवी आप एक बार ज़रूर देखना, इस तरह की मूवीज़ काफ़ी ज़्यादा एंकरेज करती है। लेकिन येस, मूवी में सॉन्ग्स में आपको किसिंग सीन देखने को मिल जाएंगे, ज़्यादा नहीं 2 या 3 किसिंग सीन है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, तो उसको आप लोग फास्ट फॉरवर्ड कर देना, बस सॉन्ग्स में ही है, बाकी उसके अलावा कुछ भी ऐसा नहीं है। मैं इस पर्टिकुलर मूवी को रेटिंग दूंगा 8 आउट ऑफ 10 में। मेरे हिसाब से ये मूवी बॉर्डर जितनी बेस्ट तो नहीं है, लेकिन फिर भी ये मूवी आपको काफ़ी हद तक रियलिटी दिखाती है। और बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.